हेलो स्टूडेंट्स, मैं हरिम प्रताप सिंह आप सभी लोगों का अपने इस एजुकेशन चैनल पर स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट्स, आज हम लोग इस वीडियो में क्लास इलेवेंथ के लिए अर्थशास्त्र सांख्यिकी के अंतर्गत आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण हम लोग स्टडी करेंगे और इसका थर्ड पार्ट है। आज का वीडियो बहुत ही छोटा है, इसमें हम लोग आज खास तौर से जानेंगे कि एक उत्तम सारणी के आवश्यक लक्षण क्या होते हैं। हम लोग आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण के अंतर्गत अध्ययन कर रहे थे, इसका थर्ड पार्ट है, थर्ड वीडियो है और हम लोग आज विशेष रूप से अध्ययन करेंगे कि एक उत्तम सारणी के आवश्यक लक्षण क्या होते हैं। तो आइए हम लोग बिना समय गए शुरू करते हैं। देखिए, एक आवश्यक सारणी के कई आवश्यक लक्षण या कई आवश्यक तत्व होते हैं या विशेषताएं होती हैं। हम लोग क्रम से उसको समझने का प्रयास करेंगे। उसमें पहला है कि एक उत्तम सारणी जो है वो आकर्षक हो, मतलब उसे आकर्षक होना चाहिए। देखने में देखने में ही रीडर को आकर्षित करने वाला होना चाहिए कि पाठक उसकी तरफ आकर्षित हो, ऐसी सारणी होनी चाहिए। सारणी को आकर्षक बनाने के लिए उसके आकार, खानों व पंक्तियों के अनुपात, संख्याओं की लिखावट आदि पर विशेष ध्यान दिया जाता है। एक साड़ी आकर्षक हो उसके लिए उसके लिए जो है ये ध्यान दिया जाता है कि उस साड़ी का आकार एक उचित आकार का हो, खानों और पंक्तियों का एक निश्चित अनुपात हो, ऐसा अनुपात हो कि देखने में अच्छा लगे, और संख्याओं की लिखावट पर विशेष ध्यान दिया जाता है जिससे पाठक जो है उसे देखकर आकर्षित हो सके। और दूसरा है, दूसरी विशेषता इसकी जो होनी चाहिए एक उत्तम सारणी में, वह है प्रबंध योग्य आकार। अब प्रबंध योग्य आकार का मतलब क्या होता है? देखिए, साड़ी का आकार न तो अधिक बड़ा और न अधिक अत्यधिक छोटा होना चाहिए। यदि अधिक जानकारी का समावेश करना हो तो एक बड़ी साड़ी की अपेक्षा कई छोटी छोटी साड़ियाँ बनाई जा सकती हैं। कि साड़ी साड़ी जो है न अधिक बड़ा होना चाहिए न अधिक छोटा होना चाहिए। यदि बहुत ज़्यादा सामग्री का उसमें समावेश करना है, बहुत ज़्यादा सामग्री को दिखाना है, तो उसमें छोटी छोटी कई साड़ियाँ बनाई जा सकती हैं। साड़ी में अधिक तथ्यों को प्रस्तुत करने का प्रयत्न नहीं करना चाहिए। साड़ी यदि बड़ी होती है तो वह आँखों के लिए जो है भ्रमकारी हो सकती है, भ्रमात्मक हो सकती है या भ्रम पैदा करने वाली हो सकती है, तथा उसकी पंक्तियों तथा खानों को समझना कठिन हो सकता है।
इसकी अगली जो विशेषता होनी चाहिए एक उत्तम सारणी की, वो है कि उसे तुलनात्मक होना चाहिए। तुलना का मतलब कंपेरेबल, एक दूसरे से तुलना की जा सके। देखिए, सारणी में तथ्यों की व्यवस्था इस प्रकार करनी चाहिए जिससे उनकी तुलना सरलता से की जा सके। स्टूडेंट्स, सारणियों में जो फैक्ट है, जो डाटा है, उन्हें इस प्रकार ऑर्गेनाइज करना चाहिए, उन्हें इस प्रकार रखना चाहिए जिससे जो है आसानी से तुलना की जा सके। तथ्यों की तुलना करना सारणियन का एक प्रमुख उद्देश्य होता है। डाटा का कंपेयर करना, सारणियों की तुलना करना जो सारणियन का एक प्रमुख उद्देश्य होता है। तुलना करने के लिए जहाँ जहाँ आवश्यक हो वहाँ पर माध्य, प्रतिशत, अनुपात आदि की भी गणना करनी चाहिए। इसमें जहाँ पे यदि आवश्यक है तो वहाँ पर माध्य का, प्रतिशत का, अनुपात आदि आदि को भी वहाँ पर मेंशन करना चाहिए। अब इसका जो नेक्स्ट जो विशेषता होनी चाहिए इसमें एक उत्तम सारणी की, वो है कि इसे उद्देश्य के अनुसार होना चाहिए। सारणी जो है अनुसंधान के उद्देश्य के अनुकूल होनी चाहिए। आप किसका अनुसंधान कर रहे हैं, आपके अनुसंधान का क्षेत्र क्या है, किस उद्देश्य से कर रहे हैं, सारणी उसके अनुकूल होनी चाहिए। क्योंकि सारणी का आकार और उसकी रूपरेखा जो है अनुसंधान के उद्देश्य के उद्देश्य के अनुसार जो है वो बदलती रहती है। एक ही प्रकार के आकार और प्रकार की सारणी को जो है हम सभी अनुसंधान के उद्देश्यों के लिए प्रयोग नहीं कर सकते हैं। और इसकी जो पांचवी विशेषता है एक उत्तम सारणी की, वो ये है कि सारणी को जो है वैज्ञानिक ढंग से तैयार होना चाहिए। मतलब एक साइंटिफिक मेथड से, साइंटिफिक वे में उसको प्रिपेयर करना चाहिए। सारणी का निर्माण करते समय सभी जो है आवश्यक सावधानियों का ध्यान रखा जाना चाहिए। जो सारणी बनाते समय जो सावधानियाँ हैं उसका ध्यान रखा जाना चाहिए। जो अनावश्यक चीज़ें हैं उसको हटा देना चाहिए। एक प्रॉपर वे में जो है जिसकी पहले आवश्यकता है पहले उसको मेंशन से बाद में, जिसकी बाद में आवश्यकता है उसको बाद में मेंशन किया जाना चाहिए। तो इस तरह जो है एक प्रॉपर वे में, साइंटिफिक वे से जो है उसको ऑर्गेनाइज होना चाहिए एक एक सारणी को। और छठवां जो इसका छठवां इसका जो विशेषता होनी चाहिए इसमें यह है कि वह स्पष्ट हो, सारणी एकदम स्पष्ट क्लियर हो। सारणी की व्यवस्था इस प्रकार की जानी चाहिए कि एक सामान्य व्यक्ति भी उसे समझ सके।
ये जो, जिसे जो है बहुत ज़्यादा स्टैटिक्स का ज्ञान नहीं है तो वह व्यक्ति भी उस सारणी को समझ सके। अतः जो है सारणी सुनियोजित तथा वैज्ञानिक ढंग से निर्मित की जानी चाहिए। अधिक शीर्षक अथवा उपशीर्षकों के देने में सारणी में स्पष्टता के बजाय अस्पष्टता आ जाती है। यदि हम बहुत ज़्यादा शीर्षक और उपशीर्षक दे देते हैं सारणी में तो जहाँ पर इसको स्पष्ट होना चाहिए उसके बजाय ये अस्पष्ट हो जाती है, क्योंकि शीर्षकों शीर्षकों की अधिक संख्या के कारण जो है समंकों की प्रवृत्तियों तथा मुख्य तथ्यों पर उचित बल देने बल देने में कठिनाई उत्पन्न होती है। तो स्टूडेंट्स ये जो है, ये रहा एक उत्तम सारणी के आवश्यक लक्षण क्या होते हैं। बहुत छोटा सा वीडियो है, आप इसको चाहे तो नोट डाउन कर सकते हैं। मैंने इससे ओरली ही बता दिया है, रिटन फॉर्म में मैंने आपको उपलब्ध नहीं कराया है, आप चाहे तो ऐसे सुन करके इसको नोट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा। Thank you.